भारत का अंतिम हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान तृतीय। दिग्विजय की नीति अपनाई कि पूरी दिशाओं को जीतूंगा। बालक ही तो था, इनके जो दोस्त था चंदबरदाई कवि था, वो बेटा कोई सुंदरता देखा था, आके उसके पृथ्वीराज के सामने वर्णन करता, पृथ्वीराज उत्तेजित होता और उसी राजकुमारी को उठा लेता। तो गोरखनाथ जी आ गए थे, वरना तो ये आल्हा पृथ्वीराज चौहान को मार डालता। तो संयोगिता ने सुना और हम दिल दे चुके सनम। बिना देखे प्यार हो जाता उसे अनुराग कहते हैं। हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने को, मेरी तशरीफ है तैयार डंडे खाने को। ध्यान देना बेटा, पृथ्वीराज चौहान तृतीय का जन्म हुआ था अनिलवाड़ा पाटन। कहां पर हुआ बेटा? अनिलवाड़ा पाटन। और ये अनिलवाड़ा पाटन किस जगह पर है? गुजरात में। मेहंदी तो बाई ढोला मालवे एनो रंग गयो गुजरात मारा। और जन्म हुआ था इनका ग्यारह सौ छियासठ ईस्वी में। छोरो कब हुआ था? ग्यारह सौ छियासठ ईस्वी में। कहां पर हुआ था? अनिलवाड़ा पाटन, गुजरात में। प्यारे बच्चों, अनिलवाड़ा पाटन में एक था राजा, एक थी रानी। राजा का नाम था सोमेश्वर। क्या नाम था? सोमेश्वर। सोमेश्वर की पत्नी थी जिसका नाम था कर्पूरी देवी। क्या नाम था? कर्पूरी देवी। और इसी सोमेश्वर और कर्पूरी देवी का लाडला बेटा होता है बेटा राय पिथौरा। राय पिथौरा। यही राय पिथौरा आगे चलकर बनता है दिल्ली का शासक। तो ध्यान देना, पृथ्वीराज चौहान का उपनाम क्या था? पृथ्वीराज चौहान का उपनाम था राय पिथौरा। और इसी राय पिथौरा को कहते हैं अंतिम हिंदू सम्राट। अंतिम हिंदू सम्राट। बताइए, भारत का अंतिम हिंदू सम्राट कौन है? भारत का अंतिम हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान या राय पिथौरा है? हाँ जल्दी पढ़ा रही हूं, खटे रुको। एक याद रख लेना, पृथ्वीराज रासो में इनकी मां का नाम कमला दे रखा है, जबकि ज्यादातर इतिहासकार ये मानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान की माताजी का नाम कर्पूरी देवी था, लेकिन पृथ्वीराज रासो में साफ साफ लिखा है कि पृथ्वीराज चौहान की मां का नाम कमला देवी था। क्या नाम था बेटा? कमला देवी। कोटा सू कागज आयो ये, जाई मारी कमला सास रेतन पियो लड़े लो ये। हाँ, वैसे बेटा ये मानते जो हेमू था ना, हेमू, हेमू को भी अंतिम हिंदू सम्राट मानते हैं, लेकिन अंतिम हिंदू सम्राट जो बड़े क्षेत्र का हो, छोटे मोटे राजा तो गणे ही हैं, लेकिन भारत का अंतिम हिंदू सम्राट कौन हुआ है? भारत का अंतिम हिंदू सम्राट पृथ्वीराज चौहान तृतीय। ग्यारह सौ स्वतंत्र ईस्वी में मात्र और मात्र ग्यारह वर्ष की आयु में, ग्यारह वर्ष की आयु में प्यारे बच्चों शासक बन गया। सोने की चम्मच ही मुँह में लेके पैदा हुआ था, शासक बना। और 1177 में शासक बनते ही, शासक बनते ही प्यारे बच्चों दिग्विजय की नीति अपनाई। कौन सी? दिग्विजय की नीति अपनाई कि पूरी दिशाओं को जीतूँगा। बालक ही तो था। दिग्विजय की नीति अपनाई, पूरी दिशाओं को जीतना, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ सबको जीतना। सुनो केवल ग्यारह, लेकिन याद रखना इस उम्र में ये जो सारा काम कर रहे थे, ये कर रहे थे इसके प्रधानमंत्री जिनका नाम था केमास। क्या नाम था? केमास। सुनो याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। और यही वह केमास है जिसने अपने नागौर का अहिछत्र दुर्ग का निर्माण करवाया था। 1177 में शासक बनते दिग्विजय की नीति अपनाई और दिग्विजय की नीति के तहत पृथ्वीराज चौहान ने पराजित की, पराजित किए जिन जिन राजाओं को पराजित किया आएगा नंबर वाइज उनकी लिस्ट बनाते हैं। चचेरा भाई, खुद का ही चचेरा भाई नागार्जुन, इनका चचेरा भाई था जिसका नाम क्या था? नागार्जुन को हराया इन्होंने 1177 ईस्वी में। छोरो आप तो मोटी मोटी बातें याद रखना, आपके सन सम्मति नहीं आएँगे। अपने चचेरे भाई नागार्जुन को पर्वत पराजित किया 1177 में। ना केवल बेटा पराजित किया बल्कि मौत के घाट उतार करके इसके शव के साथ भी बहुत ही ज्यादती की गई। और ये इसीलिए की गई ताकि बेटा कोई भी दोबारा भविष्य में इनके खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत नहीं कर पाए। उसी समय बेटा क्या है, ग्यारह सौ बयासी में उनके आसपास में इन्होंने वो एक दस्यु जाति थी जिनको कहते भंडानक, इन भंडानकों का दमन किया। भंडानकों का दमन किया। भंडानक एक जाति थी बेटा, जैसे अपने पिंडारी और मराठे लूटपाट करते थे ना, वैसे ये भी लूटपाट ही करते थे। और प्यारे बच्चों ये भंडानक कहां रहते थे? अपने राजस्थान में, जैसे अलवर है, राजस्थान का भरतपुर है, राजस्थान का मथुरा है, राजस्थान का यूपी का मथुरा है, यहां पर ये जाति रहा करती थी। कालांतर में तो ये सब सारे के सारे मुसलमान बन गए और वर्तमान में ये क्या कहलाते हैं? मेव कहलाते हैं। तो प्यारे बच्चों इनका काम था राजधानी क्षेत्र दिल्ली में जाना और दिल्ली को लूटपाट करना, जनता को चैन से नहीं रहने देते थे। केमास ने ये बीड़ा उठाया और एक भी भंडानक को नहीं छोड़ा, सबको यहां से भगा दिया, पूरी धरती भंडानकों से खाली करवा दी। तो प्यारे बच्चों 77 में तो नागार्जुन को ग्यारह सौ बयासी में इन्होंने भंडानकों का दमन कर दिया। और इसी समय इसी ग्यारह सौ बयासी में होता है खतरनाक युद्ध, जिसे हमारे इतिहास में जाना जाता है एक रात का युद्ध के नाम से। अब बताओ एक रात का युद्ध पृथ्वीराज चौहान ने किसके साथ लड़ा?
अनुष्का बता देंगे, शेयर कर दो बेटा, शेयर करने के साथ साथ इसको लाइक भी करो। प्यारे बच्चों, इसी ग्यारह सौ बयासी में ही इन्होंने महोबा के युद्ध में, कौन से युद्ध में? महोबा के युद्ध में। कौन से सन में बेटा? सन तो वो का वही रहेगा, ग्यारह सौ बयासी में बुंदेलखंड के, बुंदेलखंड के राजा, बुंदेलखंड के शासक परमर्दी देव को, क्या नाम था उसका? परमर्दी देव को पराजित किया। प्यारे बच्चों याद रखना, बुंदेलखंड के शासक परमर्दी देव को ये पराजित किए, कब किया था? ग्यारह सौ बयासी में। और बेटा इस पराजित करने वाले इस परमर्दी देव के साथ में इसका जो युद्ध हुआ था उससे कहते हैं महोबा का युद्ध, महोबा का युद्ध। और ये महोबा का युद्ध कहां हुआ था चोरो? उत्तर प्रदेश में। इसी को एक नाम से और जानते हैं, एक रात का युद्ध। एक रात में ऐसा सपेड़ मचाया था बेटा कि जीत गए थे। ये यूपी से एक प्रश्न निकल के आता है, परमर्दी देव के सेनापति कौन थे? परमर्दी देव के सेनापति थे दो जने, एक का नाम था बेटा आला, और दोनों भाई थे, एक का नाम था आला और एक का नाम था उदल। आला और उदल किसके सेनापति थे? आला और उदल परमर्दी देव के सेनापति थे। बेटा ये तो गोरखनाथ जी आ गए थे, वरना तो ये आल्हा पृथ्वीराज चौहान को मार डालता। उदल को मार दिया था पृथ्वीराज ने, फिर जैसे पता चला कि आला को कि तेरे भाई को मार दिया, पृथ्वीराज चौहान पर प्राणांतक प्रहार कर रहा था और गोरखनाथ जी ने बचा लिया कि नहीं, पृथ्वीराज चौहान की इस देश को बहुत आवश्यकता है, तू छोड़ इसको। इतना तगड़ा था ये आला और उदल। आज भी बुंदेलखंड के लोग आला गीत गाते हैं बेटा। और कितना गजब क्रेजी इंडिया, माया धाकड़, बलवीर सिंह राठौड़, हाँ अन्नू कुमारी, शेयर कर दो देखे सारे के सारे, सारे के सारे शेयर करो बेटा, जितने भी व्हाट्सएप के और टेलीग्राम के ग्रुप पे डाल दो। कौन सा पैसा लग रहा है? कोई पैसा नहीं लगता, इधर से आंगली इधर करते हो, है ना, आप करो बेटा, है ना। आंगले पाप है और आंगले पुण्य है। देखो धीरे धीरे आपका प्यार बढ़ता जा रहा है। और प्यारे बच्चों इसने उसी नीति के तहत क्या किया, ग्यारह सौ चौरासी में, ग्यारह सौ चौरासी में गुजरात की, कोई गुजराती है तो चिढ़ मत जाना, भीम सेकंड को हराया, पराजित किया। भीम सेकंड को पराजित किया। कारण क्या था बेटा? ये भीम था ना, भीम, इसकी एंगेजमेंट हो चुकी थी एक बहुत सुंदर लड़की के साथ, जो थी आबू की राजकुमारी। कहां की राजकुमारी? आबू की राजकुमारी। और उस आबू की राजकुमारी का नाम था इंछिनी। अरे क्या नाम था? इंछिनी। और इंछिनी में यह हुआ प्यारे बच्चों, तू पसंद है किसी और की, तुझे चाहता कोई और है। इसे कह सकते हैं एक अनार दो बीमार, एक कली और दो फूल। लेकिन बेटा याद रखना, एक कली और दो भंवरे। जो भंवरा ताकतवर होता है वही कली का रस भोग कर पाता है। और इसमें चूर चूर ताकत का तो बलिष्ठ था पृथ्वीराज चौहान। दूसरी बात, इसी भीम सेकंड ने इसके पिता सोमेश्वर की हत्या भी की थी, तो सोमेश्वर की हत्या का भी बदला लेना और इधर इंचिनी को भी प्राप्त करना। जैसे ही पता चला कि इंचिनी का वर्ण किसके साथ होगा, भीम के साथ, पृथ्वीराज ने देखा अब ये बढ़िया है, ऐसे तो आक्रमण का कोई बहाना नहीं है, इसकी मंगेतर को उठा लो, झक मरा के अपने आप अपने से युद्ध करेगा और युद्ध में इसका पाटिया साफ कर देंगे। प्यारे बच्चों याद रखना, पृथ्वीराज चौहान शादियां खूब करी। जिस किसी भी राजकुमारी की सुंदरता का पता, इसकी पत्नियों का नाम देखो, नागमती है, पद्मावती है, नागमती, पद्मावती, संयोगिता, इंचिनी, बहुत रानियां थी। इनके जो दोस्त था चंदबरदाई कवि था, वो बेटा कोई सुंदरता देखा था, आके उसके पृथ्वीराज के सामने वर्णन करता, पृथ्वीराज उत्तेजित होता और उसी राजकुमारी को उठा लेता। प्यारे बच्चों अब नंबर आया किसका, इंचिनी का। इंचिनी कहां की राजकुमारी है? आबू की राजकुमारी। भीम को नीचा दिखाने के लिए प्यारे बच्चों इंचिनी का हरण कर लिया। किसने किया? पृथ्वीराज चौहान ने। इसी कारण भीम द्वितीय और पृथ्वीराज के बीच में ग्यारह सौ चौरासी में बेटा एक युद्ध होता है जिसे कहते हैं नागौर का युद्ध। नागौर का युद्ध घमासान युद्ध हुआ और प्यारे बच्चों ग्यारह सौ चौरासी में इस नागौर के युद्ध में पृथ्वीराज जीता। पृथ्वीराज चौहान जीता और बेटा जी हारे कौन? गुजरात का शासक भीम सेकंड हार गया। तुझे जाना है तू जा, तेरी मर्जी, मेरा क्या। प्यारे बच्चों इंचिनी का हरण कर लिया और भीम को भी हरा दिया। कौन से युद्ध में? नागौर का युद्ध कहते हैं बेटा इसको। और नागौर का युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ चौरासी में। उस समय नागौर की देखभाल किया करता था इसका पृथ्वीराज चौहान का प्रधानमंत्री, जिसका नाम था केमास या कदम्बवास। और याद रखना नागौर का जो किला है अहिछत्र दुर्ग, उसका निर्माण भी इसी केमास या कदम्बवास ने करवाया था। कोई दिक्कत बेटा मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। तो चोरो युद्ध भी जीत लिया, इंचिनी भी हाथ आ गई, डबल फायदा है, गाय भी आ गई, गड़ाउंडा भी आ गया, एक पंथ दो काज हो गए बेटा।
अब देखो इसका नीति तो बहुत बढ़िया थी, लेकिन इससे एक समस्या हुई, आसपास के सारे लोग पृथ्वीराज चौहान के हो गए शत्रु। एक और बलिष्ठ राजा था, उसको भी प्यारे बच्चों इसने शत्रु बना लिया, और वो कौन था? कन्नौज का, कन्नौज के शासक, कन्नौज के शासक का नाम क्या था? जयचंद गढ़वाल। जयचंद गहड़वाल। प्यारे बच्चों जयचंद गहड़वाल की पुत्री, जयचंद गहड़वाल की पुत्री, पुत्री का नाम संयोगिता। अरे क्या नाम था? संयोगिता। प्यारे बच्चों इस पृथ्वीराज चौहान के जो दरबारी कवि था, उस दरबारी कवि का नाम था चंद बरदाई। हालांकि और भी थे पर यहां पर यही करेंगे, चंद बरदाई। चंद बरदाई गया एक बार अयोध्या यात्रा पर, भगवान श्री राम के दर्शन करने अयोध्या की यात्रा पर चला गया। वापस आते समय चंद बरदाई कहां पहुंचा बेटा? अयोध्या से आते तो रास्ते में आता कन्नौज। साहब कन्नौज वालों को पता चल गया कि महाकवि, गजब का कवि, जोरदार कवि, प्यारे बच्चों जिसका नाम चंद बरदाई है वो कन्नौज से होकर गुजर रहा है। तो जाते समय तो इसने कह दिया राम के दर्शन करे बिना मैं किसी के दरबार में नहीं जाऊंगा, मैं राम दरबार में जा रहा हूं। वापस आते समय वचन दिया, बोले रुकना पड़ेगा, कविता सुनानी पड़ेगी। बोले रुकेंगे, कविता सुनाएंगे। तो प्यारे बच्चों चंद बरदाई कन्नौज के दरबार में गया। उस समय पृथ्वीराज रासो इसने लिखा नहीं था। अब साहब रात जैसे ही दरबार में हाजिर हुआ, पूरा दरबार लगा हुआ है। से कितने शत्रु है बेटा, कवियों का शत्रु कोई नहीं होता। कवि हर के सामने खरी खोटी सुना सकते हैं, हर कवि जो गलत आदमी उसकी मां बहन कर सकते हैं, सही आदमी उसकी प्रशंसा भी करते हैं। तो प्यारे बच्चों यहां कन्नौज के दरबार में गया और यहां जाकर के चंद बरदाई की एक रचना थी बड़ी फेमस, उसी को सुनने के लिए इन्होंने बुलाया था और उस रचना का नाम था भवानी छंद। कौन सी रचना? भवानी छंद। बताइए भवानी छंद किसने लिखा? चंद बरदाई ने। बोलो साहब ये सुनाओ। प्यारे बच्चों भवानी छंद इन्होंने सुनाया चंद के दरबार में कि नमो आदि अन्नादि तू ही भवानी, तू ही वाक माया, तू ही ब-, तू नमो आदि अन्नादि तू ही भवानी, तू ही जोग माया, तू ही बागबानी, शिखर पे फुआरो अशो रूप तेरो, अजोनी रूपावो कटे पंद मेरो, पढ़े चंद छंदम भयदान पाऊ, निशा बासरम मात दुर्गेशु ध्याऊ, नमंकार रूपे सुवापो बिराजे कलिंकार हिंकार अहंकार छाजे ओहंकार देवी सोहंकार भासम श्री अहंकार हुंकार त्रिंकार दासम। प्यारे बच्चों, गजब की रचना सुनाई सबने के वाह वाह वाह, मजा आ गया। शेर करते रहो, शेर करते रहो। प्यारे बच्चों, चंद ने कहा आपने मेरी भवानी छंद सुन ली, एक कविता मैं भी सुनाना चाहता हूं। और बेटा इसने कर दिया पृथ्वीराज चौहान की वीरता और सुंदरता का वर्णन दरबार में, और वहीं बैठी थी दरबार में कौन? संयोगिता। वो कविता सुनकर चंद बरदाई का वैभव देखकर प्रभावित हो गई। बोले यार जिसका कवि इतना तगड़ा है, इतने गजब के ड्रेस पहनता है, इतने सोने चांदी के गहने पहन रखे हैं, तो ना जाने वो राजा कैसा होगा, ना जाने वो। लोग तो कहते हैं कि मौसी की पोती थी, जयचंद मोसेरा भाई था। गलत है बेटा, जयचंद अगर अनंगपाल तोमर का दोहिता होता तो ये तो कर्पूरी देवी तो कलचूरी की राजकुमारी थी, कैसे हुआ मौसी का बेटा, है ना। अब साहब लेकिन पृथ्वीराज रासो में यही कहते हैं कि मौसी का भाई था ये, मौसी मौसेरा भाई था जयचंद। प्यारे बच्चों, संयोगिता ने सुना और हम दिल दे चुके सनम। बिना देखे प्यार हो जाता उसे अनुराग कहते हैं। इसको हो गया चोरो अनुराग। और प्यारे बच्चों, इसने धीरे से चंद को कह दिया कि ऐसा राजा है तो मैं उसका वर्ण करना चाहती हूं। लेकिन जयचंद तो इनका शत्रु था। जयचंद ने क्या किया बेटा, किया शानदार अपनी बेटी का स्वयंवर। क्या किया? स्वयंवर किया, जिसमें सारे शासकों को बुलाया, लेकिन पृथ्वीराज चौहान को अपमानित करने के लिए नहीं बुलाया। कारण क्या था बेटा, इन चौहानों में और गैड वालों में पहले से ही वैमनस्य था। इसके पिता जो जयचंद का पिता था विजयचंद्र, उसको विग्रह राज चतुर्थ ने हराया था। इसी की पृथ्वीराज चौहान के दादा ने हरा दिया। इस बात की गम थी कि मेरे बाप का अपमान किया, तो संयोगिता के स्वयंवर में सबको बुलाया, लेकिन पृथ्वीराज को नहीं बुलाया। इस बात का जब पृथ्वीराज को पता चला तो पृथ्वीराज अपने दोस्त चंद बरदाई के साथ वेश बदल कर निकलता है और कहां पहुंच जाता है? कन्नौज। प्यारे बच्चों, इस पृथ्वीराज चौहान की इन जयचंद ने क्या की, दरवाजे पर, जहां पर दरवाजे पर मूर्ति लगा दी पृथ्वीराज का अपमान करने के लिए। सबको देखे, जो भी राजा है वो देखे, देखो अपने पृथ्वीराज को चौकीदार रख लिया है और जूती वहीं खोल दो जी उसकी मूर्ति के पास ही। प्यारे बच्चों, चौकीदार खड़ा होता वहां मूर्ति लगा दी, वहीं जूती खुली सारी राजाओं की। अब साहब पृथ्वीराज चौहान उसी दरवाजे पर लगी मूर्ति के पीछे जाके खड़ा हो गया चुपके से। धीरे धीरे सारे राजकुमारों को नेग्लेक्ट करती हुई, सबको नकारती हुई संयोगिता आगे बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है और दरवाजे के गेट पर खड़ी इस मूर्ति के गले में इसने वरमाला डाल दी। और जैसे ही वरमाला डाली, पृथ्वीराज चौहान मूर्ति के पीछे से निकला, घोड़े पे बिठाया और बेटा तिगड़ी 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 वहाँ से दौड़ पड़ा। यानी कि अपन कह सकते हैं भरे दरबार में सारे राजाओं के बीच तमाम हिंदुस्तान के राजा थे, उनके बावजूद बेटा उस राजा जयचंद गहड़वाल की पुत्री को उठा लाया। तो छोरो कितना गजब का कलेजा हो गया यार, है मैं तुझको उठा लाया तेरे घर से और तेरे बाप के घर से, है बेटा गजब का कलेजा था। पर आप में ये कलेजा नहीं है। आप भी हो तो पृथ्वीराज चौहान की वंशज, उसी की धरती का नमक खाने वाले, उसी सांबर का झील नमक खाने वाला है। लेकिन बेटा कलेजे कलेजे की बात होती, शेर का सा कलेजा था बंदे का। मैं तो कहता भी हूं मोटिवेट करने के लिए, प्यारे बच्चों मोटिवेट करने के लिए कहता हूं ऐसे आशिकों को जो घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, <laughs> उसको फूल दे दूं तो उसकी मम्मी को बता दिया तो उनको कहता हूं बेटा बता दिया तो बता दिया। हुस्न वो है ना, मेरी कविता आपने सुनी होगी, वो खूब है कि हुस्न हाजिर है, हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने को, मेरी तशरीफ है तैयार डंडे खाने को। प्यारे बच्चों ये तैयार होती तो चार पंक्ति सुनना कि हमारे राह में आने वाली हर बाधा का क्षरण करते हैं। कवयित्री महोदय कविता को तवज्जो चाहूंगा कि हुस, वो क्या है कि हमारे राह में आने वाली हर बाधा का क्षरण करते हैं और हमारे हृदय को बाजाए हम उसी का वर्ण करते हैं। हम पृथ्वीराज चौहान की धरती के हैं, भरे दरबार से संयोगिता का हरण करते हैं, भरे दरबार से संयोगिता का हरण करते हैं। और बेटा संयोगिता के हरण करने वाले फूल देते हैं, उसने अपनी मम्मी को बता दिया तो नहीं करना चाहिए बेटा ये नहीं, दुनिया की बहन बेटी अपनी बहन बेटी है कि नहीं? क्यों अनुष्का जी सही बात है ना? इनको समझा दो सबको। आइए बेटा चलते कन्नौज के शासक जयचंद गढ़वाल की पुत्री, पुत्री का नाम क्या? पुत्री का नाम था बेटा संयोगिता। इस संयोगिता का हरण कर लिया, इंची निकाह कर लिया। इस प्रकार प्यारे बच्चों ये दिग्विजय की नीति पड़ गई इनके लिए महंगी। चारों तरफ शत्रु ही शत्रु पाल लिए, दुश्मनी दुश्मने पाल लिए। दोस्तों इसी दौरान क्या होता है, मोहम्मद गोरी, मोहम्मद शहाबुद्दीन गोरी, प्यारे बच्चों मोहम्मद शहाबुद्दीन गोरी ने आक्रमण किया। बहुत से लोग कहते हैं जयचंद ने आमंत्रित किया था, ने भारत पर कर दिया आक्रमण। और इसका एकमात्र उद्देश्य था बेटा भारत में इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना।
एडवोकेट वकील बेटी आ गई, वकील भाई साहब शेयर कर दो इसको। और प्यारे बच्चों, मोहम्मद शहाबुद्दीन गोरी वर्सेज पृथ्वीराज चौहान, दोनों के बीच में जो युद्ध होते हैं वो होते हैं। प्यारे बच्चों याद रखना, इक्यानवे बानवे में जो युद्ध हुए ये कहां पर हुए थे? करनाल जिला पड़ता है, करनाल। और राज्य कौन सा? हरियाणा। बताइए, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में जो तराइन का बेटा तरावड़ी नाम का गांव था, आजकल तराइन कर दिया, इसका नाम था तरावड़ी। तरावड़ी गांव में युद्ध हुआ और इसीलिए इसको तराइन का युद्ध कहते हैं, जो करनाल जिला राज्य हरियाणा में पड़ता है। एक इक्यानवे में, एक बानवे में प्रथम युद्ध प्यारे बच्चों पृथ्वीराज ने जीता, पृथ्वीराज जीता। जबकि प्यारे बच्चों तराइन का जो दूसरा युद्ध है, दूसरा युद्ध गोरी ने जीता, दूसरा युद्ध गोरी ने जीता। इसे ही कहते हैं मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती। हमारा पृथ्वीराज रासो तो कहता है सत्रह युद्ध हुए थे, सोलह बार रगड़ दिया था मोहम्मद गोरी को। सोलह बार हारने के बावजूद भी उसने हिम्मत नहीं हारी और बार बार भारत पर आक्रमण करता रहा। इसीलिए कहते हैं बेटा try again, try to be success. जैसे ही पृथ्वीराज चौहान हारा बेटा, हारने के पीछे कारण क्या था? हारने के पीछे कारण था उनके साथ हुई गड़बड़ी, गद्दारी। प्यारे बच्चों एक घोड़ा था, पृथ्वीराज चौहान हाथी से उतर के घोड़े पर आने के लिए मजबूर हुआ और घोड़ा पकड़ा दिया उस समय उनको नाचने वाला। युद्ध वाला घोड़ा अलग ही होता है, धोखे से नाचने वाला घोड़ा पकड़ा दिया जिसका नाम था नाट्यारंभा। कौन सा घोड़ा? नाट्यारंभा, जो नाचता था, जैसे पकड़ा वो तो नाचने लग गया। अब घोड़े को कंट्रोल में करे, एक तलवार चले, बस इसी चक्कर में प्यारे बच्चों <clears throat> पृथ्वीराज चौहान को मैदान छोड़ना पड़ा। और हरियाणा में ही जो अपना सिरसा है ना, सिरसा, सिरसा कहां है? हरियाणा। यहां पर प्यारे बच्चों इनकी सेना को खोकर मुसलमानों ने, किन्होंने? खोकर मुसलमानों ने घेर लिया। प्यारे बच्चों के पास खोकर मुसलमानों से लड़ते हुए वीर गति पाई, लड़ते हुए वीर गति पाई। तो इन्होंने वीर गति पाई थी बेटा जी सिरसा हरियाणा में, ठीक है। और वीरगति कब पाई? स्वाभाविक है ग्यारह सौ बानवे में, ग्यारह सौ बानवे में। इसके लिए चंदबरदाई कुछ अलग लिखता है, वो बात अपन और करेंगे। <clears throat> लेकिन इधर ध्यान देना, पृथ्वीराज चौहान के घोड़े का नाम था नाट्यारंभा। खोकर मुसलमानों ने घेर लिया। खोकर जाट भी होते हैं बेटा, खोकर मुसलमान भी होते हैं। मैं प्यार से बोलो अनुड़ी, अच्छा हाँ बोल सकते हो प्यार में, हमारे तो राजस्थान में ऐसे ही बोलते हैं। मैंने तो सारे स्टूडेंट मेरे को गज्जू काका बोलते हैं, गज्जू ही बोल देते हैं, गज्जिया ही बोल देते हैं, कुछ नहीं। अनुवाचक प्रवृत्ति है ना वो राजस्थान में बड़ा प्यार की सूचक है। सबसे ज्यादा प्यार आदमी करता है अपनी मां से, उसको तू बोलता है। अरे बोलता है कि नहीं? हमारे तो राजस्थान में ज्यादा प्यार उमड़ता है, मैं तो मावड़ी, ए मावड़ी, रोटी भगवान है, अन्न भगवान ने सिरके लगा के खाते हैं, पर भी हमारे शेखावाटी में तो कहते थे मावड़ी रोटड़ती बन गई तो गालिया, रोटी नहीं है रोटड़ती, उसको भी तुकारा लगा देते हैं, है ना। तो प्यारे बच्चों ये तो प्यार की निशानी है, कभी नाराज नहीं होना। हाँ, दिल्ली का गवर्नर गोविंद देव था, गोविंद राज इसका बेटा था। यहां पर भी कंफ्यूज, गोविंद देव अलग था, गोविंद राज अलग था। गोविंद राज दिल्ली का शासक था। आपने तो बेटा आपके बहुत बहुत उच, उचला इतला इतला सा आएगा, इसलिए आपको बहुत कम बता रहे हैं। हाँ करे जी सही कह रहे हो। पृथ्वीराज चौहान के समय दो राजधानियां थी, एक अजमेर एक दिल्ली। अजमेर रहता था पृथ्वीराज चौहान खुद, और गोविंद देव कहां रहता था? दिल्ली। देखो गोविंद देव अलग है, गोविंद राज अलग है। गोविंद राज पृथ्वीराज का बेटा था और गोविंद देव उसका प्यारे बच्चों एक गवर्नर था, एक प्रतिनिधि था, जो कहां पर रहा। असलम खोखर यह आ गया पृथ्वीराज चौहान पर आक्रमण करने वालों का वंशज। पकड़ लो असलम खोखर को, आज बदला ले लो, पकड़ के ठोकर दे ढबूस दे ढबूस, ये रहा पुलिस वाला अकरम खोखर, आजा आजा आजा। अब देखो कहते कीर्ति, शेयर कर दो, शेयर कर दो, लाइक भी कर दो। प्यारे बच्चों खोखर मुसलमानों से लड़ते हुए वीरगति पाई। ये हुआ हमारे पृथ्वीराज चौहान का इतिहास।